तो Current Affairs के अंतर्गत जो आपका अगला टॉपिक है ये आपका जुड़ा हुआ है महारत्न कंपनी से। देखिए, भारत सरकार के बहुत सारे उद्यम हैं, जिनमें से एक है आपका ऑयल इंडिया लिमिटेड। कई सारी कंपनियां हैं भारत सरकार की। तो अभी हाल ही में ऑयल इंडिया लिमिटेड को क्या किया गया, महारत्न का दर्जा दिया गया है। क्या किया गया है, महारत्न का दर्जा। और ये हाल ही में दिया गया है, 3 अगस्त को यह दर्जा दिया गया है। 3 अगस्त 2023 को ऑयल इंडिया लिमिटेड को क्या किया गया है, महारत्न का दर्जा दिया गया है। ठीक है, और इससे पहले आपको पता है, मैंने बताया था आप लोगों को करंट की क्लास में ही कि सितंबर 2022 में ये तो 13वां महारत्न बन जाएगा ऑयल इंडिया लिमिटेड। सितंबर 2022 में इससे पहले एक कंपनी थी, भारत सरकार का ही उद्यम था, आरईसी लिमिटेड। तो आरईसी लिमिटेड को सरकार के द्वारा दिया गया था, आरईसी लिमिटेड, इसको भी महारत्न, ये 12वां महारत्न था। अब आपको पता है सरकार के द्वारा आ, कंपनी जितनी भी है, भारत सरकार की कंपनियां हैं जो विभिन्न क्षेत्रों में काम कर रही हैं, इनके टर्नओवर के हिसाब से, इनकी जो है टोटल जो इनका एक नेटवर्थ है उसके हिसाब से इनको एक दर्जा दिया जाता है और उसी हिसाब से इनको स्वायत्तता भी मिलती है कामकाजी, है ना। तो ऑयल इंडिया लिमिटेड 13वां महारत्न कंपनी बन चुकी है। कई सारी कैटेगरी है, महारत्न, मिनी रत्न, है ना, नवरत्न, कई कैटेगरी है। तो महारत्न है, महारत्न के बाद नवरत्न कैटेगरी रहती है, फिर आपकी मिनी रत्न है। मिनी रत्न में भी दो श्रेणियां बनाई गई, मिनी रत्न 1, मिनी रत्न 2। ठीक है, तो ऑयल इंडिया लिमिटेड आपकी क्या बन चुकी है, 13वां महारत्न कंपनी बन रख चुकी है। ये इसको याद कर लीजिएगा। अब इसके अलावा भी बहुत सारी कंपनियां, जैसे कि भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड है, भेल है आपका, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है, कोल इंडिया लिमिटेड है। ये जो मैं टोटल 13 है ना, 13 के एक बार नाम लेता हूं। एक आपकी भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड है आपका, जिसको हम भेल कहते हैं, बहुत बड़ी कंपनियां हैं ये सब जितना मैं नाम ले रहा हूं। एक बीपीसीएल है जिसका फुल फॉर्म है भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। आप देखते हैं ना, भारत पेट्रोलियम के बहुत सारे पेट्रोल पंप भी आपको मिलते हैं। कोल इंडिया लिमिटेड है जो कि कोयला क्षेत्र में काम करती है। गेल है आपकी, है ना, GAIL, G A I L, GAIL India limited. इसके बाद इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन है आपका, जिसको हम बोलते हैं आईओसीएल, है ना। इंडियन ऑयल के भी आप देखते हैं कितने सारे पेट्रोल पंप होते हैं। एनटीपीसी लिमिटेड है आपका, एनटीपीसी भी आपकी भारत सरकार की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग महारत्न कंपनी है। ठीक है, oil and natural gas authority corporation limited, जिसको हम ओएनजीसी कहते हैं, ओएनजीसी आपका ऑयल एंड नेचुरल गैस के तौर पे काम करता है। इसके अलावा आपकी steel authority of India limited है, जिसको हम सेल कहते हैं, है ना। इसके अलावा power grid corporation of India limited है, पीजीसीआईएल बोलते हैं। इसके अलावा हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है, एचपीसीएल बोलते हैं, एचपी के भी पेट्रोल पंप आपको दिख जाते हैं। इसके बाद आपका पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड है, पीएफसी बोलते हैं, और आरईसी लिमिटेड है, और ऑयल इंडिया लिमिटेड आपकी 13वीं बन गई है। ठीक है, ऐसे तो बहुत सारे हैं आपके जो नवरत्न और आ, मिनी रत्न श्रेणी में है, लेकिन आपको महारत्न श्रेणी की मैंने एक कंपनियां बताई, तो ये आपको याद कर लेना है। 3 अगस्त को जो है ये आपको नौ <coughs> नवरत्न का दर्जा, नवरत्न से महारत्न के दर्जा में इसको डाल दिया गया। अच्छा, इसको ऑयल इंडिया लिमिटेड को महारत्न बना दिया गया, ठीक है। अब इसके अलावा भी आपकी एक कंपनी है जिसका नाम है ओएनजीसी विदेश, ये आप देख पा रहे होंगे, एक कंपनी है ओएनजीसी विदेश। कौन सी कंपनी है? ओएनजीसी विदेश, ठीक है, ओएनजीसी विदेश। ये भी आपको तीन अगस्त को, तीन अगस्त को इसको नवरत्न का दर्जा दिया गया है। नवरत्न, देखो ये आपको मैंने इकोनॉमी की क्लास में बताया है कि महारत्न, नवरत्न, मिनी रत्न, इनको दर्जा कैसे दिया जाता है। यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा, किसी दिन मैं महा रिवीजन वाली क्लास में आपको डिस्कस भी कर दूंगा, ठीक है। तो तीन अगस्त को नवरत्न का दर्जा इसको दिया गया ओएनजीसी विदेश को, ठीक है। वित्त मंत्रालय है आपका भारत सरकार, ठीक है, उसके द्वारा ही ये दर्जे दिए जाते हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री है जो आपकी, उसके द्वारा दर्जा दिया जाता है। तो इसको नवरत्न का दर्जा दिया गया। किसका दिया गया? नवरत्न का, ठीक है। इससे पहले आपका रेल विकास निगम लिमिटेड था, आरवीएनएल, इसको नवरत्न का दर्जा मिला था। तो ओएनजीसी विदेश लिमिटेड भी आपका नवरत्न का दर्जा प्राप्त करने वाली। टोटल अब कितनी कंपनियां हो गई हैं? टोटल हो चुकी हैं तेरह कंपनियां। टोटल कितनी हो गई हैं? तेरह कंपनियां हो चुकी हैं इसकी भी। महारत्न तेरह, नवरत्न तेरह, याद कर लीजिएगा, दोनों तेरह तेरह हो चुकी हैं। मैं थोड़ा सा एक बार नवरत्न के भी नाम ले लेता हूं। एक है आपकी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, बीईएल उसको बोलते हैं, बीईएल, ये आपकी जो है नवरत्न कंपनी है। भारतीय कंटेनर निगम लिमिटेड, जिसको हम कॉनकॉर बोलते हैं, ठीक है, container corporation of India limited, ये भी आपकी एक नवरत्न कंपनी है। इंजीनियर इंडिया लिमिटेड ईआईएल, ये भी आपकी एक नवरत्न कंपनी है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एचएएल, ये भी आपकी जो ये पूरा प्लेन वगैरह बनाती है ना, ये भी आपकी नवरत्न कंपनी है। एक एमटीएनएल है, एमटीएनएल आपका महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड के नाम से है। एक आपकी नालको है, नालको आपकी national aluminium company limited, aluminium से जुड़ा हुआ काम करती है। एक आपकी एनबीसीसी इंडिया लिमिटेड है, एक आपकी एन, एनएलसी इंडिया लिमिटेड है, एक आपकी एनएमडीसी इंडिया लिमिटेड है। ये मतलब नाम मत लिखिए, कोई ज़रूरी नहीं है, बस रफली करंट में मैं आपको बता रहा हूँ। सारे नाम आपको मिल जाएंगे, कभी गूगल वगैरह करोगे, बट आपको थोड़ा सा दिमाग में रहे। एक आपकी भारतीय नौवहन निगम लिमिटेड है, the shipping corporation of India limited. एक आपकी रेल विकास निगम है आपकी, एक राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड है, एक ओएनजीसी विदेश लिमिटेड है। अभी ये जो आप देख रहे हैं ना, ये ओएनजीसी विदेश लिमिटेड है। तो ये आपकी क्या बन गई, आपकी ये बन चुकी है भारत की नवरत्न कंपनी। तो नवरत्न की संख्या टोटल तेरह हो गई है और महारत्न की संख्या भी टोटल तेरह हो चुकी है, ठीक है। तो ये लिस्ट घटती बढ़ती रहती है, तो इस लिस्ट को समय समय पे हमें अपडेशन करना जरूरी है, ठीक है। आगे चलते हैं। देखिए एक सूचकांक है आपका निर्यात तैयारी सूचकांक, निर्यात तैयारी सूचकांक, निर्यात तैयारी सूचकांक से मतलब आप समझ ही रहे हैं, है ना, ऐसा सूचकांक जो कि एक्सपोर्ट से जुड़ा हुआ है। ये 2022 का भी आपका जो है सूचकांक है, निर्यात तैयारी सूचकांक 2022। कब जारी हुआ? 17 जुलाई को जारी किया गया। 17 जुलाई 2023 को इसको जारी किया गया। किसने जारी किया? नीति आयोग के द्वारा। एक चीज ध्यान रखिएगा, नीति आयोग, ठीक है, एक संस्था है आपकी, ठीक है। निर्यात तैयारी सूचकांक किसके द्वारा जारी किया गया? एक्सपोर्ट, ठीक है, प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, इसको बोलते हैं ईपीआई, 2022 जारी किया गया। तो अल्टीमेट इसका काम क्या है कि ये ये आपका बताती है कि वैश्विक व्यापार के संदर्भ में भारत <coughs> भारत के निर्यात का प्रदर्शन कैसा था, ठीक है। जो वैश्विक व्यापार है, वैश्विक व्यापार में हमारे देश का निर्यात कैसा था, और ऐसे में भारत के जितने भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनकी इनकी क्या तैयारी है, ये किस तरीके से भारत में योगदान कर रहे हैं। तो ये एक बार जो है मतलब इसमें कई सारे मानक होते हैं, पैरामीटर होते हैं, जैसे कि पॉलिसी कैसी है किसी भी स्टेट के निर्यात को लेकर के, है ना, किसी भी जो है स्टेट में एक बिजनेस इकोसिस्टम कैसे बना हुआ है, किसी भी स्टेट में आपका एक्सपोर्ट इकोसिस्टम कैसे बना हुआ है, किसी भी स्टेट में एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस कैसा है, ये जो है आपके पूरे के पूरे आपके पैरामीटर्स होते हैं। और ये टोटल चार पैरामीटर्स हैं, फिर इनमें सब पैरामीटर्स भी कई सारे बनाए जाते हैं। तो यदि इन पैरामीटर्स की बात करें, अब देखो इसमें कई कैटेगरी बनाई गई हैं। एक तो ओवरऑल कैटेगरी बनाई गई है, तो मैं ओवरऑल कैटेगरी बताता हूं। समग्र श्रेणी में नंबर एक पे आपका तमिलनाडु स्टेट है, नंबर एक में तमिलनाडु है, तमिलनाडु ध्यान रखना है, नंबर एक में तमिलनाडु है समग्र श्रेणी में। नंबर दो में महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र है नंबर दो में। नंबर तीन श्रेणी की बात करें तो नंबर तीन में कर्नाटक है, फिर गुजरात है, कर्नाटक, फिर नंबर चार में गुजरात, नंबर पांच में हरियाणा है। ये निर्यात तैयारी सूचकांक है आपके टोटल, ठीक है। आप देखेंगे ये चार टॉप, ये तो तटीय राज्य है हमारे, ठीक है, इनसे तट लगा हुआ है, है ना, ये ध्यान रखिएगा। क्लियर है, स्पष्ट है। अब आप के दिमाग में फिर उत्तर प्रदेश चल रहा होगा कि सर यूपी की क्या रैंकिंग है। यूपी सातवें नंबर पे है, ठीक है, यूपी किस नंबर पे है? सातवें नंबर पे। फिर आपके दिमाग में तुरंत बिहार चलने लगता है, सर जी बिहार का नंबर बता दीजिए, बिहार बाईसवें नंबर पे है, ठीक है। तो ये आपका निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 है और यहाँ पे टॉप में तमिलनाडु, महाराष्ट्र, ये दो याद रखिएगा, ठीक है। तो तमिलनाडु आपका ये है। इसके बाद एक चीज और बता रहे हैं, ये आपको देख के पता ही होगा कि ये वही खबर है, नीति तमिलनाडु रैंक फर्स्ट आपको मिला है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2022 में, ये कोस्टल सिटीज है आपकी, ठीक है। आगे चलते हैं, तमिलनाडु को एक और जो है उपलब्धि हासिल हुई है। जून 2023 का डेटा आया है, उसके आंकड़े आए थे कि तमिलनाडु जो इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएं होती हैं उनके निर्यात करने में भारत का शीर्ष निर्यातक राज्य बन गया है। ठीक है, जून 2023 में, जून 2023 में तमिलनाडु क्या बन चुका है, इलेक्ट्रिक वस्तुओं का शीर्ष निर्यातक, एक्सपोर्ट करने वाला, है ना। तो वैसे निर्यात में नंबर एक में है आपका ये, और इलेक्ट्रिक वस्तुओं के <coughs> इलेक्ट्रिक वस्तुओं के इलेक्ट्रिक वस्तुओं के निर्यात में नंबर एक स्टेट बन चुका है। इससे क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। नंबर एक में आपका तमिलनाडु है, ठीक है। नंबर दो में हमारा उत्तर प्रदेश है, इसमें नंबर दो में यूपी है, ध्यान रखना है। नंबर दो में यूपी है, नंबर तीन में कर्नाटक है, कर्नाटक, ठीक है। नंबर चार में महाराष्ट्र है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर गुजरात है, फिर गुजरात है, पांचवें नंबर पे गुजरात है। देखो बाकी स्टेटों को जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एटलीस्ट यदि आप सब समझने लग जाएंगे, बहुत कोई ज़रूरत नहीं है, इतना पर्याप्त है। जितना टॉप आप इसको ध्यान रखिए, टॉप को भी आपको याद रखना है सभी को, ठीक है, ध्यान रखना है सभी को। क्लियर है, स्पष्ट है सभी को, कोई दिक्कत नहीं है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो मैं आपको एक नई चीज पढ़ाने जा रहा हूं, वो है सैन्य युद्धाभ्यास। हमारे देश की जो सेनाएं हैं, नौसेना है, वायुसेना है, थल सेना है, ये आपस में मिलिट्री एक्सरसाइज करते रहते हैं और आपस के साथ साथ दूसरे देशों के साथ भी युद्ध अभ्यास करते रहते हैं, ताकि युद्ध की कभी भी आप भी देखिए अभ्यास करते हैं ना, टेस्ट सीरीज लगाते हैं, मॉक टेस्ट लगाते हैं एग्जाम देने से पहले, है ना। आप लोग भी जो है कभी पहले से आप रिवीजन करते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं। वैसे ही युद्ध तो जैसे जब शांति का काल चल रहा होता है ना, तो उस टाइम पीरियड पे युद्धाभ्यास चलते रहते हैं, ताकि ये देश अपने आप को तैयार रख सके युद्ध जैसी परिस्थितियों से निपटने के लिए। तो देश की सारी सेनाएं युद्धाभ्यास करती हैं और बहुत सारे देशों के साथ हमारे युद्धाभ्यास होते हैं, तो उनके अलग-अलग नाम हैं। मैं चाहता हूं कि आप एक बार उनके नाम को सभी लोग याद कर लीजिएगा, लिस्ट बना लीजिएगा युद्धाभ्यास की, है ना। चलिए तो युद्धाभ्यास की लिस्ट देखेंगे। मैं सारे एक साथ तो नहीं कराऊंगा, बट यह है कि आपके कुछ करवा दूंगा क्रम से, मतलब धीरे धीरे डे बाय डे मैं डेली आपको आने वाले मतलब एक सप्ताह दो सप्ताह में पूरे कंप्लीट करा दूंगा। पहला युद्धाभ्यास है कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज। मैं सिर्फ ये बताऊंगा किस राज्य के साथ हो रही है और कौन सी सेना करती है, मतलब किस देश के साथ हो रही है और कौन सी सेना करती है हमारी। <clears throat> Cobra warrior, cobra warrior ये वायुसेना का युद्धाभ्यास है, ठीक है, वायुसेना का युद्धाभ्यास है। और ये जो है इसमें ब्रिटेन का रॉयल एयरफोर्स और साथ में भारत, ये दोनों मिलकर के इसमें थे आपके, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये ब्रिटेन का रॉयल एयरफोर्स और हमारा भारत, ठीक है, इन दोनों के बीच में आपका ये सैन्य वायुसेना का सैन्य अभ्यास है। कौन कौन? भारत और भारत प्लस ब्रिटेन, इनकी वायुसेना करती है। कोबरा वॉरियर, ये नाम आप लिख लीजिएगा, कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज ब्रिटेन। देखो अभी एक बहुत प्राउड की बात है, आपको पता है कि अंग्रेजों का हमारे देश में बहुत लंबा शासन रहा। अभी ये न्यूज़ में किसी खबर में लूँगा, लेकिन चलो अभी थोड़ा सा जिक्र कर देता हूँ। हमारे देश की बहुत सारी बहुमूल्य ऐतिहासिक विरासत की चीज़ें अंग्रेज भारत ब्रिटेन ले गए, है ना। तो अभी भारत सरकार लगातार काफ़ी लंबे समय से डिस्कस कर रही है ब्रिटेन से कि उन चीज़ों में से जो ब्रिटिश म्यूजियम है, लंदन म्यूजियम है, वहाँ से कुछ चीज़ें भारत में आ जाएं, है ना, भारत के म्यूजियम में आ जाएं, क्योंकि वो भारत के गौरव और प्रतिष्ठा की चीज़ें हैं। जैसे कि वहाँ पर बघनख रखा हुआ है, बघनख मतलब अफजल खान को मारा था शिवाजी महाराज ने, तो बघनख अभी वापस आ रहा है। ऐसे करके काफ़ी सारी चीज़ों को लेकर के भारत सरकार प्रयास कर रही है। और एक आपका वो भी है, क्या नाम है, जो महारानी के ताज में लगता है, जिसको हम कोहनूर कहते हैं, कोहनूर को भी जो है लाने की बात चल रही है। लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि देखो ये भारत के लिए बहुत प्राउड की बात है, औपनिवेशिक शोषण का चिन्ह लेकर के वो हमेशा अपने सर पे चलते हैं, ब्रिटिश ताज में कोहनूर हीरा को लगा करके चलते हैं। तो मुझे तो लगता है कि ये एक उनके जीवन के लिए हमेशा, मैं तो कहता हूँ वो लगा के ही रखें तो ज़्यादा अच्छा है, हमें नहीं चाहिए कोहनूर। और वो हमेशा दिखाएगा कि अंग्रेज़ों ने कैसे भारत का शोषण किया, है ना। जैसे किसी का चोरी कर ले जाते हैं ना सामान, कुछ वैसा ही था, और वो चोर वो सामान को यूज करे। मान लीजिए आपका कोई सामान हो और वो सामान, है ना, तो ब्रिटेन के द्वारा बहुत सारी चीज़ें जो कि ब्रिटिश म्यूजियम में रखी हैं भारत आ रही हैं, और ये एक बहुत बड़ी हमारी डिप्लोमेटिक जीत है। और कोहनूर को लेकर के काफ़ी लंबे से जो डिबेट है वो पता नहीं ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है, क्योंकि एटलीस्ट डिप्लोमेटिक रिलेशन हमारी प्रायोरिटी होती है, हमारी प्राथमिकता होती है। और अंग्रेज़ों ने शोषण तो किया है, एक लंबा संघर्ष। आज हम महात्मा गांधी जी का जो है आज जयंती भी है, बहुत महत्वपूर्ण दिन भी है, और कितना लंबा संघर्ष उन्होंने किया है। आज जो भारत की स्थिति है उसमें बहुत बड़ा इनका योगदान है। चलिए ठीक है, एक तो एक्सरसाइज ये हो गई ब्रिटेन के साथ हम करते हैं। अगली एक्सरसाइज पे चलते हैं। अगली एक्सरसाइज है आपकी बोल्ड कुरुक्षेत्र, नाम जरूर ध्यान रखिएगा। अगली एक्सरसाइज है बोल्ड कुरुक्षेत्र, ठीक है। ये आपका सैन्य अभ्यास है, मिलिट्री, ये आर्मी थल सेना लड़ती है, थल सेना का है आपका नाम क्या है, बोल्ड कुरुक्षेत्र, ठीक है। ये भारतीय सेना और सिंगापुर के बीच में होता है, भारतीय सेना, भारतीय थल सेना, भारत प्लस सिंगापुर के बीच में बोल्ड कुरुक्षेत्र।
ठीक है, कोबरा वॉरियर तो भारत और ब्रिटेन की वायुसेना है, ठीक है, ये आपकी थल सेना है हमारी, इनके बीच में आपका ये सैन्य अभ्यास होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अगला सैन्य अभ्यास, ये भी बोल्ड कुरुक्षेत्र ही है आपका। अगला सैन्य अभ्यास ये नौसेना का है और इंडियन नेवी के द्वारा जो है एक सैन्य अभ्यास किया जाता है जिसको बोलते हैं ट्रोपिक्स। कौन सा है? ट्रोपिक्स। ये आप देख पा रहे हैं ट्रोपेक्स। ट्रोपेक्स ये भी आपका एक सैन्य अभ्यास का नाम है और ये भारतीय नौसेना के द्वारा नौसेना सैन्य अभ्यास किया जाता है हिंद महासागर क्षेत्र में। ये भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास है, ये ध्यान रखिएगा। भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा युद्धाभ्यास है ट्रोपेक्स। हिंद महासागर क्षेत्र में जो है इंडियन नेवी की लार्जेस्ट एक्सरसाइज को हम ट्रोपेक्स के तौर पे जानते हैं, जिसमें सारा जो ये केवल भारतीय नौसेना, दूसरा कोई देश नहीं है इसमें, ठीक है, भारतीय नौसेना के द्वारा ही ये युद्धाभ्यास किया जाता है। तो एक तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद अगला है आपका ट्रोपेक्स हो गया। अगला आपका जो है ये वायुसेना से जुड़ा हुआ है जिसका नाम है डेजर्ट फ्लैग। डेजर्ट फ्लैग ये वायुसेना का है आपका डेजर्ट फ्लैग, ठीक है, वायुसेना का सैन्य अभ्यास है और इसमें कई सारे देश आपस में जुड़े हुए हैं। एक तो संयुक्त अरब अमीरात है और दूसरा जो है इसमें आपका भारतीय वायुसेना है, ठीक है, यूएई प्लस भारतीय वायुसेना, डेजर्ट फ्लैग हर साल आयोजित होते हैं ये आपके, ठीक है। तो ये आप देख लीजिएगा, एक आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इतना ही रखते हैं क्योंकि मैं धीरे-धीरे आपको सारे याद कराऊंगा, एक साथ याद कराऊंगा तो फिर मिसमैच हो जाएंगी चीज़ें। डेजर्ट फ्लैग है, ठीक है। तो ये आपका जो है Current Affairs के अंतर्गत एक तो डेजर्ट फ्लैग हो गया, दूसरा आपका जो है ट्रोपेक्स हो गया हमारा, है ना, लार्जेस्ट एक्सरसाइज है आपकी नौसेना की, भारतीय नौसेना की हिंद महासागर क्षेत्र में। इसके बाद ये आपकी थल सेना की है, ठीक है, भारतीय थल सेना की, क्या नाम था इसका, बोल्ड कुरुक्षेत्र, क्या नाम है, बोल्ड कुरुक्षेत्र। और इसके बाद ये हमारी जो है कोबरा वॉरियर है, ठीक है। इसके बाद हमने Current Affairs में एक तो ये देखा कि तमिलनाडु निर्यात में एक्सपोर्ट में नंबर एक बन गया है। इसके बाद हमने देखा कि निर्यात तैयारी सूचकांक देखा 2022, ठीक है। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड को नवरत्न का दर्जा मिल गया है और ये भी हमने देखा कि ऑयल इंडिया लिमिटेड को महारत्न का दर्जा मिला। टोटल तेरह नवरत्न तेरह महारत्न आपके हो गए। बस इनको याद कर लीजिए, इनको रट लीजिए, ठीक है।
सभी लोग एक बार इनको रट लीजिए, याद कर लीजिए। क्लियर है सभी को, स्पष्ट है? ठीक है।